आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न हमें दिया हुआ है कि जल के अणुओं के बीच औसत दूरी, या हम उसे कहते हैं अंतर परमाणविक दूरी, कितनी है ये पूछा जा रहा है। जबकि ये दिया हुआ है हमें कि दिए हुए द्रव्यमान के लिए कोई एक निश्चित मात्रा जल की होगी, उसके द्रव्यमान के लिए जल के लिए ही जल वाष्प का कुल आयतन, इसके आयतन का एक दशमलव छः सात गुणा दस की घात तीन गुना है और यहाँ पर जल की एक अणु की त्रिज्या का मान हमें आर बराबर दो एंगस्ट्रॉम दिया हुआ है। इसका मतलब जो दिया है वो क्या है? इसका मतलब है कि देखिए, दिए गए द्रव्यमान के लिए कोई एक निश्चित मात्रा द्रव्यमान की होगी जो जल और जलवाष्प को प्रदर्शित करता है। उसके लिए जलवाष्प का जो कुल आयतन होता है वो जल के अणुओं के लिए या सामान्य जल के आयतन का एक दशमलव छः सात गुणा दस की घात तीन गुना होता है, ये हमसे कहा। देखिए, जो स्टेटमेंट या कथन दिया हुआ है उसे हम गणितीय रूप में लिखते हैं, तो उसे क्या लिखेंगे? तो इसे हम लिखते हैं यहाँ पर जलवाष्प का कुल आयतन। उसे लिख लिया है कि जलवाष्प का जो कुल आयतन होता है वो जल के आयतन का एक दशमलव छः सात गुणा दस की घात तीन गुना होता है। जलवाष्प के आयतन को किससे व्यक्त करें? वी डैश के रूप में व्यक्त करते हैं। जल के लिए उसके आयतन को वी के रूप में और उसका मान दिया हुआ है एक दशमलव छः सात गुना दस की घात तीन के लिए। ठीक है, ये तो हमें दिया हुआ है स्टेटमेंट, तो इसे हमने गणितीय रूप में लिख लिया। अब देखिए, इसे कुछ पद हमें समझने होंगे। जब भी यहाँ पर आयतन की बात आती है तो जल के अणु क्या होते हैं? एक तरह से गोलाकार ही होते हैं। गोलाकार होने के कारण यदि हम उसकी त्रिज्या की बात करते हैं तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, देखिएगा, त्रिज्या यहाँ पर हमने इसे आर डैश के रूप में प्रस्तुत कर रखा और एक तरह से सामान्य रूप से हम कह सकते हैं कि आर की घात यहाँ पर तीन जो होगा मान, ठीक है। अब यहाँ पर इसके मान का आर की घात तीन का यहाँ पर देखिए लगभग हम क्या मान ले, लगभग तीन गुना, हम इसे भी लगभग तीन गुना मान सकते हैं। हमने देखिए लगभग शब्द यूज किया हुआ है, क्यों? एक दशमलव छह सात भी यहाँ पर है, इसलिए हमने केवल मान लिया कि लगभग यहाँ पर इसके मान के बराबर होगा। ठीक है, तो अब यदि हमें आर डैश का मान निकालना होगा तो हम इसे किस तरह लिखेंगे? इस तरह हम लिखेंगे दस आर के रूप में। ठीक है, घात तीन घात तीन यहाँ से कटेंगे तो ये हम हमारे पास लगभग इतना आएगा मान। तो इसे हमने देखिए जो जलवाष्प के लिए उसकी त्रिज्या होगी, जलवाष्प के लिए जल के लिए जो उसकी त्रिज्या होती है वो सामान्य जल के लिए जल की बूंदों की त्रिज्या के दस गुनी होती है, ये हमने निकाल लिया है। अब देखिए, अगर हमें क्या निकालना है, उनके बीच अंतर परमाणविक दूरी निकालनी है जल के अणुओं के मध्य, तो हमें एक अणु की त्रिज्या का मान दिया हुआ है जल के, जल के लिए एक अणु की त्रिज्या का मान आर बराबर कितना दिया हुआ है, वो हमें दो एंगस्ट्रॉम दिया हुआ है। अब हम यहाँ पर देखें तो आर डैश का मान यदि हमें निकालना है तो आर डैश के रूप में हम उसे क्या लिखें, दस होगा यहाँ पर गुणा दो होगा गुणा एंगस्ट्रॉम हम लिख लेते हैं। ठीक है, तो ये होगा आर का मान। तो इस तरह हमें आर डैश का मान कितना मिलता है, आर डैश का मान हमारे पास आता है बीस एंगस्ट्रॉम के रूप में। मतलब जलवाष्प के लिए उसकी त्रिज्या का मान हमें कितना मिला, अणुओं की त्रिज्या का मान हमें बीस एंगस्ट्रॉम मिलता है। अब जलवाष्प के लिए तो अब हम क्या देखें, उनके बीच अंतर परमाणविक दूरी कितनी होगी। तो इसे थोड़ा सा उदाहरण देके हम समझ सकते हैं कि देखिए गोलाकार बूंद ही हमने ले लिया है, एक गोलाकार बूंद कुछ इस तरह से।
और उसके साथ एक गोलाकार बूंद उसके साथ जुड़ी हुई है, ठीक है। लगभग दोनों एक ही त्रिज्या की हम मान लेते हैं, ठीक है। तो देखिए जलवाष्प के लिए उसके अणु, ये एक अणु है और ये दूसरा अणु है। अब यदि उसकी त्रिज्या देखें तो ये केंद्र है, केंद्र से त्रिज्या यहाँ पर आर डैश के रूप में हमने ले लिया और ये केंद्र से त्रिज्या आर डैश के रूप में ले लिया। इसे को हम क्या बोल देंगे, दोनों के बीच की दूरी को औसत परमाणविक दूरी हम कहेंगे। तो उसे क्या लिखा जाएगा, उसे इस तरह हम बोल सकते हैं कि जलवाष्प के अणुओं के लिए, जलवाष्प के अणुओं के बीच की औसत दूरी को हम किस तरह से लिखेंगे, दो आर यहाँ पर होगा उसका मान, तो इसे हम दो आर डैश के रूप में ही लिख सकते हैं। तो ये क्या होगा इसका मान, इसका मान भी वही होगा दो आर डैश के रूप में। तो हम इसे क्या लिखें, दो गुणा बीस यहाँ पर है एंगस्ट्रॉम के रूप में। तो हमारे पास औसत दूरी का मान कितना आता है, चालीस एंगस्ट्रॉम। तो इस प्रकार जलवाष्प के अणुओं के बीच औसत दूरी का मान, या हम उसे बोलते हैं परमाणविक दूरी, परमाणविक दूरी कितनी होगी, तो वो हमें चालीस एंगस्ट्रॉम प्राप्त होता है। यही हमसे प्रश्न में पूछा गया था। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।